देश में हेल्दी डेमोक्रेसी होनी चाहिए, इसके लिए कुछ ना कुछ प्रतिपक्ष की भूमिका निभाने वाले लोग भी तो होने चाहिए ना।
लेकिन होंगे कहाँ से? आप सबको तो जेल में डाल रहे हैं, कह रहे हैं लोग।
कहाँ जेल में डाल रहे हैं हम? कहाँ डाल रहे हैं?
अरविंद kejriwal जी जेल में बैठे हैं।
अरे मान लीजिए हमने गलत हमारे कारण वह जेल चले गए, तो कोर्ट से उनको रिलीफ क्यों नहीं मिल जाती है? कोर्ट कोर्ट को भी कब्जे में ले लिया है हम लोगों ने। क्या कहना चाहते हैं?
प्रतिपक्ष तो वही कह रहा है कि सारी जो संस्थाएं हैं उनको आपने अब तक तो वो निराधार बन गए हैं।
ये ये बोलकर हिम्मत कर लें कि अदालत को भी कब्जे में ले लिया है भारतीय जनता पार्टी ने, ऐसा संभव है?
टीएमसी जो है या आम आदमी पार्टी सभी कह रहे हैं कि आप डरा के रखते हैं, ईडी, आईटी, इनकम टैक्स हो जाए सबको।
मैं कहता हूं कि ईडी, आईबी, सीबीआई ये सब सारे अपने काम सारी एजेंसी जो है कर रही है। भारत को भ्रष्टाचार मुक्त करना है, ये हमारे प्रधानमंत्री का संकल्प है। यदि सारी एजेंसीज काम कर रही हैं, उनको लगता है कि एजेंसीज ने गलत तरीके से उन्हें फंसाया है, निराधार आरोपों के आधार पर उनको फंसाकर जो है जेल में डाला है, तो अदालत में तो उनको अदालत से तो संरक्षण प्राप्त हो सकता है।
राजनाथ जी, अदालत कहाँ इतने साल तक, मतलब मिलियंस ऑफ केसेस वहां पर होती हैं
क्यों नहीं अदालत से राहत मिल रही है उनको? यदि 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 संजय सिंह की जमानत हो सकती है तो उनकी जमानत क्यों नहीं हो रही है?
अरविंद kejriwal की।
मैंने अरविंद kejriwal की है, उसके पहले भी जो लोग भी जेल में बंद है, मनीष सिसोदिया वगैरह सबकी मैं कह रहा हूं, क्यों नहीं हो रही?
हम्म। कविता जी भी जेल में हैं।
कविता जी भी जेल में।
हम्म। तो फिर लड़ेगा कौन आपके खिलाफ?
भाई न्यायालय पर भी लगता है उनका विश्वास नहीं रह गया क्या?
हम्म।
न्यायालय का जो भी फैसला होगा हमारे खिलाफ होगा, स्वीकार करेंगे हम।
इसीलिए तो डर के मारे सभी आपकी पार्टी में आ रहे हैं, क्योंकि अगर आपकी पार्टी में आए तो फिर वॉशिंग मशीन, यही तो सब कह रहे हैं।
मैंने कोई वॉशिंग मशीन नहीं है। एजेंसी को जो अपना काम करना है एजेंसी अपना काम करेंगे।